हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? 10:30 को आने का मैंने वादा किया था लाइव, और एक बहुत ही संवेदनशील मुद्दे पर आज मैं बात करने वाला हूँ। मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान जी ने घोषणा की है कि मध्य प्रदेश की नौकरियाँ अब मध्य प्रदेश के ही बच्चों को मिलेंगी। इस बारे में बात करेंगे हम, क्या ये संवैधानिक है, सही है, नहीं है, क्या है, इस बारे में बात करेंगे। आ, मैं मुझे याद आता है, बहुत बढ़िया बात है कि कबीर कहते हैं, पीछे लागा जाई था लोक वेद का साथी, आगे से सदगुरु मिले दीपक दे दिया हाथी। तो वो कहते हैं अच्छा जो शिक्षक होता है वो मार्ग नहीं बताता, वो रोशनी दे देता है ज्ञान की आपके हाथ में, और आप खुद देखते हैं कि वो मार्ग अच्छा है या बुरा। मैं कोशिश करूँगा कि संवैधानिक प्रावधानों पर, अपनी रिसर्च पर कुछ चीजें जो आपके लिए मैं लेकर आया हूँ उसके बारे में मैं आपसे बात करूँ। और जितने लोग जुड़ गए हैं आप सभी को मेरा नमस्कार, मेरा प्रणाम स्वीकार करें, और मैं सीधे बात पे जुड़ूँगा और अपनी बातों को रखूँगा। कम समय है, कम समय में बहुत सारी बातें आपको बतानी है। मेरी जो बात है उससे आप सहमत हो सकते हैं, आप असहमत हो सकते हैं, आपकी असहमतियों का स्वागत है। वैसे भी मैं किसी तरह के समर्थन जुटाने या चुनाव प्रचार के लिए यहाँ पर मैं नहीं हूँ। मेरा बस सोचना इतना है कि आपको लॉ और कानून की क्लैरिटी मिले। वो क्लैरिटी बहुत ज़रूरी है, खासकर अगर आप लीगल फ्रेटर्निटी से आते हैं, आप लॉ के स्टूडेंट हैं, आप प्रशासनिक अधिकारी बनना चाहते हैं, तो ये क्लैरिटी आपको होनी ही होनी चाहिए। ये बात और है कि जब शिवराज सिंह चौहान जी का स्टेटमेंट आया तो जो स्टेटमेंट के बाद आ, लोगों के बीच में दो तरह की प्रतिक्रियाएँ आने लगी। कुछ कहने लगे कि वाह, लोग पोस्ट करने लगे हैं, धन्यवाद मामा जी, मध्य प्रदेश सरकार का सराहनीय कदम, ऐसी वाली। और कुछ लोग इसे गलत भी कह रहे हैं। तो शिवराज सिंह चौहान ने कहा क्या था, मैं यहाँ से स्टार्ट कर दूँ। 18 अगस्त 2020 को जो मेरे पास में डिटेल आई है, जो मेरे मेरे रिसर्च हैं, उसमें उन्होंने कहा कि मेरे प्यारे भांजे भांजियों, आज से मध्य प्रदेश के संसाधनों पर पहला अधिकार मध्य प्रदेश के बच्चों का होगा। सभी शासकीय नौकरियाँ सिर्फ मध्य प्रदेश के बच्चों के लिए आरक्षित होंगी। हमारा लक्ष्य प्रदेश की प्रतिभाओं को प्रदेश के उत्थान में सम्मिलित करना है। ये स्टेटमेंट उन्होंने दिया। अब इसमें स्टूडेंट्स को क्या लगता है जो मध्य प्रदेश के हैं कि ये तो बहुत बढ़िया हो गया, अब हमारा कंपटीशन थोड़ा सा कम हो जाएगा बाहरी लोगों से। क्या आप सही सोच रहे हैं? इस बारे में हम बात करेंगे। तो पहले तो हम चलते हैं संवैधानिक प्रावधानों पर। दो मैं कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल कोट कर दूँ। मैं बहुत सारी चीजें बताने वाला हूँ, जुड़ जाइए और ध्यान से समझते रहिए। अपनी बातें रख दूँ, फिर आपके अगर कुछ क्वेश्चंस हैं और चीजें हैं तो मैं लूँगा। आप सबको मेरा हेलो, सबको गुड मॉर्निंग, सबका स्वागत। आप अच्छी मात्रा में, अच्छी संख्या में आप जुड़ गए हैं, तो आप मुझे बस सुनते रहिए और कुछ जो क्वेश्चन आपके हैं मीनवाइल आप पोस्ट करते रहिए। मैं सारे लास्ट में लूँगा अगर कुछ उसमें ऐसे क्वेश्चन हैं जो सबके लिए काम के हों। आर्टिकल 14 कहता है इक्वलिटी बिफोर लॉ।
और लैंग्वेज है इसका the state shall not deny to any person equality before the law और the equal protection of the laws within the territory of India. कहता है राज्य भारत के राज्य क्षेत्र में किसी व्यक्ति को विधि के समक्ष समता या विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा। इसे हम कहते हैं राइट टू इक्वलिटी, समता का अधिकार। यहाँ से निकल कर आता है आर्टिकल 16 हमारे पास में, जो कहता है equality of opportunity in matters of public employment, लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता। भाषा है सबसेक्शन 1 की, there shall be equality of opportunity for all citizens in matters relating to employment और appointment to any office under the state. राज्य के अधीन किसी पद पर नियोजन या नियुक्ति से संबंधित विषयों में सभी नागरिकों के लिए समान अवसर की समता होगी। सबसेक्शन 2, सब आर्टिकल 2 क्या कहता है देखिए, उपअनुच्छेद 2, no citizen shall on grounds only of religion, धर्म, समझिएगा इस बात को, रेस, मूलवंश, सेक्स, लिंग, कास्ट, जाति, डिसेंट, उद्भव, प्लेस ऑफ बर्थ, जन्म स्थान, रेसिडेंस, निवास, और any of them be ineligible for or discriminated against in respect of any employment of or office under the state. कहता है इनमें से किसी आधार पर न तो कोई नागरिक अपात्र होगा, न उससे विभेद किया जाएगा। देखिए संविधान के प्रावधान क्या कह रहे हैं, और मैं ये भी बताना चाहूँगा कि ये जो बात आई है, मुझे लास्ट तक सुनना, मैं लॉजिकली ये बताना चाहूँगा कि क्यों ये मध्य प्रदेश के बच्चों के लिए भी सही नहीं है। आ, मेरी बातें शायद हो सकता है आपको लग रही हैं सर क्या कह रहे हैं, लेकिन मैं समझाऊं आपके लिए भी सही क्यों नहीं है। क्योंकि जैसे ही ये घोषणा आएगी, शिवराज सिंह चौहान साहब ने कहा कि हम इसके लिए कानूनी प्रावधान कर रहे हैं और बहुत जल्दी ये घोषणा कर दी जाएगी। तो जैसे ही ये नोटिफिकेशन आएगा, नोटिफिकेशन आने के बाद ये मामला सुप्रीम कोर्ट में जाएगा ही जाएगा। आर्टिकल 16 सबसेक्शन 2 सबसेक्शन 1 आर्टिकल 14 जो बातें कह रहे हैं इसके संबंध में। और जैसे ही ये मामला कोर्ट के सामने जाएगा, सुनवाई में 2 4 6 महीने लगेंगे व्हाटएवर, और नोटिफिकेशन रद्द कर दिया जाएगा। ध्यान से समझिए, जी हाँ, ये रद्द होगा ही होगा। तो क्यों ऐसा मैं कह रहा हूँ, मैं समझाऊं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के पुराने जजमेंट्स मेरे पास में, मैं कुछ जजमेंट्स भी निकाल कर लाया हूँ आपके लिए। और इससे पहले मैं आपको यह बता दूँ कि विभिन्न राज्य समय समय पर समय समय पर जो है ऐसे प्रावधान करते रहते हैं कि राज्य के लोगों को वरीयता मिले, जिसमें से एक बड़ी बात है आ, उस राज्य की भाषा को एग्जाम में शामिल कर देना, आ, या उस स्टेट के जो जियोग्राफिकल थिंग है या फिर जो कल्चर है या हिस्ट्री है उसको एग्जाम का पार्ट बना देना। एक मिनट आप रुकिए, मैं आया।
हाँ, कुछ व्यवधान था, मैं दूर करने गया था। तो राज्य जो है हमारे, उनमें जो स्टेट्स हैं, स्टेट समय समय पर ऐसा करते रहते हैं। मैंने बताया किस आधार पर उस स्टेट के लोगों को वरीयता देने के लिए आ, कानून की शब्द आपकी आवाज में बहुत मीठा लगता है। मोहम्मद भैया सुनते रहिए, मैं आपके क्वेश्चन अभी लास्ट में लूँगा, आप जरूर अपने कमेंट देते रहिए। तो राज्य क्या करते हैं, स्टेट क्या करते हैं, समय समय पर ऐसी योजनाएँ बनाते रहते हैं जिसमें कि राज्य के लोगों को ही ज्यादा सीट दे दी जाए या दूसरे स्टेट के लोगों को रिजर्वेशन का फायदा न मिले, ऐसी वाली पॉलिसीज हर जगह हैं। क्या 100% किसी दूसरे राज्य के लोगों को निरर्कित किया जा सकता है? और किया जा सकता है तो क्या पहले कभी किया गया है? और किया गया है तो इसमें कोर्ट का स्टैंड क्या है? मैं आपको बताऊँ, मैं आपको एक केस कोट कर दूँ, रुकना दो मिनट के लिए, फिर मैं विभिन्न राज्यों की स्थिति भी आपको बताऊँगा। तो 2019 में यूपी में ऐसा हुआ, यूपीएसएससी जो है Uttar Pradesh subordinate service selection जो कमीशन है, उसने नौकरी के लिए नोटिफिकेशन निकाला और उसमें स्थानीय जो निवासी महिलाएँ हैं केवल उनको ही तरजीह देने का नियम रखा। आउटसाइडर्स और इनसाइडर्स, ये जो लड़ाई चल रही है ना बॉलीवुड में, इनसाइडर बनाम आउटसाइडर, ये जो महाराष्ट्र में चल रहा है मुंबईकर बनाम जो आउटसाइडर हैं, ये बातें जो तमिल में तमिल भाषियों की बात चल रही है पूरे देश में चल रहा है। लेकिन क्या ये ठीक है? आप समझें हुआ क्या, मैं बताऊँ आपको। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने 2019 में ये नोटिफिकेशन, ये एग्जाम रद्द कर दिया। ध्यान से समझिएगा, और इसे आर्टिकल 14 और आर्टिकल 16 का उल्लंघन बताया। झारखंड में ऐसा हुआ, मैं आपको बताऊँ, वहाँ पर मैं अभी भी सौ फीसदी हंड्रेड परसेंट स्थानीय लोगों को जो है रिजर्वेशन देने की कोशिश की जा रही है, बाहर के लोग ना आए। लेकिन आपको यह बता दूँ कि जो आदिवासी बहुल हमारा झारखंड है, उसमें 24 में से 13 जिले जो हैं अधिसूचित क्षेत्र में आते हैं। आपको ये जानकारी होनी चाहिए। राज्य सरकार ने क्या किया कि नियुक्ति की प्रक्रिया जब शुरू की तो 13 जिलों में 100 प्रतिशत आरक्षण कर दिया स्थानीय लोगों के लिए, मतलब बाहर के लोग फॉर्म भर ही ना पाए। हाईकोर्ट में इसे चुनौती दी गई थी और 2019 में हाईकोर्ट ने स्पष्ट माना कि 100 परसेंट लोकल लोगों के लिए, इनसाइडर्स के लिए सुरक्षित रख देना ये बिल्कुल ठीक नहीं है, और नियुक्ति की प्रक्रिया पर ही उन्होंने रोक लगा दी। नोटिफिकेशन आ गया था, चीजें आ गई थी, लेकिन हाईकोर्ट ने रोक लगा दी एग्जाम में। फिर आप एक और एग्जाम्पल सुने, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं जगमोहन रेड्डी, इन्होंने एक कानून पारित किया जिसका नाम था Andhra Pradesh employment of local candidate in industries and factories act 2019। ध्यान से सुनिए, मैं आपके लिए सारी बातें लेकर आया हूँ।
नाम क्या था कानून का? Andhra Pradesh employment of local candidate in industries factories act 2019। इस एक्ट के जरिए जगन मोहन रेड्डी साहब ने क्या किया कि राज्य के लोगों के लिए नौकरी में 75% आरक्षण की व्यवस्था लागू कर दी। 100% नहीं किया उन्होंने, ये बात और है कि लाया वो 100% आरक्षण के लिए ही थे। और आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट ने इसमें से चुनौती दी गई आपकी जानकारी के लिए, और कोर्ट ने कहा कि ऐसी व्यवस्था असंवैधानिक हो सकती है जहां पर में हम बाहर के लोगों को पूर्णतः मना कर दें कि आप फॉर्म ही नहीं भर सकते, आप एग्जाम के लिए एलिजिबल ही नहीं है। 2002 में लेटेस्ट एक मामला आया जहां सुप्रीम कोर्ट ने राजस्थान में सरकारी शिक्षकों की नियुक्ति को अवैध करार दे दिया था और कहा कि यहां स्टेट सिलेक्शन बोर्ड ने खास जिले और उसके आसपास के ग्रामीणों को ही एग्जाम में अलाउ किया था, मना कर दिया साफ-साफ, स्पष्ट इस बात को कहा कि ये असंवैधानिक है, ये समता के अधिकार का उल्लंघन है, ये और आर्टिकल 16 सब आर्टिकल 2 के जो प्रावधान हैं उनके बिल्कुल अपोजिट और अगेंस्ट जाता है। आर्टिकल 16(2 क्या है, मैंने थोड़ी देर पहले आपके लिए कोट किया था, जो लोग लेट जुड़े हैं मैं वापस से आपको स्पष्ट कर दूं। यहां लिखा है, no citizen shall on grounds only of religion, race, caste, sex, descent, place of birth, residence, or any of them be ineligible for or discriminated against in respect of any employment or office under the state. धारा कहती है राज्य के अधीन किसी नियोजन या पद के संबंध में केवल धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, उद्भव, जन्म स्थान, निवास या इनमें से किसी भी आधार पर न तो कोई नागरिक अपात्र होगा और न ही उससे विभेद किया जाएगा। आप समझें कितनी बड़ी बात ये अनुच्छेद कह रहा है। और मैंने आपको बताया ऐसी बातें लगातार हर स्टेट कह रहे हैं, इन्हें ही हम कहते हैं क्षेत्रवाद, जहां पर में रीजनलिज्म हावी हो जाए। ऐसी कोशिशें लगातार होती रही हैं। भारत की आज़ादी के पहले भाषाई आधार पर उड़ीसा का गठन हुआ और आज़ादी के बाद आपको पता है पोट्टी श्रीरामुलु जो है उनकी जो पहल के बाद पहला देश जो भाषाई आधार पर बन गया वो आंध्र प्रदेश बन गया। अभी भाषाई आधार पर और क्षेत्रवाद के आधार पर अगर काम करते रहेंगे फिर इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन ऑफ कंट्री का क्या होगा? हम इंटीग्रिटी ऑफ the nation की बात करते हैं प्रियम्बल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में, देश की अखंडता एक बार समझने की जरूरत है। और मैंने ये भी बताया कि ये कैसे सही कैसे गलत है, और मैंने ये भी कहा कि सुप्रीम कोर्ट इसे नहीं अलाउ करेगा, क्योंकि जैसे ही मान लेते हैं अगर सुप्रीम कोर्ट ने अलाउ कर दिया मध्य प्रदेश में तो हर राज्य सरकार यही काम करेगी। ध्यान से समझिए, राज्य सरकारें क्योंकि उनको राज्य में सरकार चलानी है, क्योंकि उनको आने वाले समय में चुनाव जीतना है, तो राज्य की सरकारें क्या करेंगी, एक ही काम करेंगी कि उस राज्य के लोगों के लिए पद आरक्षित कर दिए जाएंगे। अब समझें कि एक स्टूडेंट जो है, जो सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहा है, उसके पास कितने अपॉर्चुनिटी। अगर आप मध्य प्रदेश के हैं तो आप छत्तीसगढ़ में फॉर्म भर सकते हैं, आप यूपी में, बिहार में फॉर्म फिल कर सकते हैं, झारखंड में फॉर्म फिल कर सकते हैं, राजस्थान में फॉर्म फिल कर सकते हैं, कहीं भी जा सकते हैं, आपके पास चॉइस है। लेकिन अगर सब स्टेट ऐसा कर दें, अपनी अपनी बात अपनी अपनी बातें रख दें, तो क्या आप समझें ऐसा हो पाएगा, पॉसिबल है ये कि हम इंटीग्रिटी बचा सकें?
तो आप इस बारे में समझें चीज़ों को। अन्य राज्यों में क्या स्थिति है फिलहाल, मैं आपके लिए वो भी आंकड़े लेकर आया हूँ, मैं ये भी बता दूँ, फिर आपकी और मेरी बातें हम करेंगे। तो आपको बता दूँ मैं कि जम्मू कश्मीर में आपको पता ही है, डोमिसाइल के नियम जो है वो रहे लगातार, और 370 हटने के पहले जो है वहाँ पर में राज्य के लोगों के लिए ही नौकरी आरक्षित थी, तो पहले वो व्यवस्था थी, अब वहाँ पर में चीज़ें धीरे धीरे बदल रही हैं। महाराष्ट्र में उत्तर भारतीयों के संबंध में इनसाइडर आउटसाइडर वाली डिबेट जो है ये लगातार होती रहती है, आपको पता होगा, और ये बात वहाँ की राजनीति पर भी लगातार हावी है, आपको ये भी पता होगा। मराठी भाषी जो लोग हैं उनको नौकरियों में वरीयता दी जाती है और ऐसा वहाँ पर में लगातार है। और एक जानकारी आपको दे दूँ, वहाँ पर स्थानीय जो शब्द है, किसी शख्स का घर वहाँ पंद्रह साल से ज़्यादा समय से रहा है और ऐसा है तो सरकारी नौकरी में आवेदन के लिए जो है वो आवेदन कर सकता है। तो ये बड़ी बात वहाँ पर में ऑलरेडी है, लेकिन बाहरी लोगों को मना ही नहीं है, वो भी वहाँ पर में रह करके फॉर्म भर सकते हैं डोमिसाइल के आधार पर। लेकिन हंड्रेड परसेंट आरक्षण वहाँ नहीं है, सौ फीसदी लोग वहाँ पर में फॉर्म भरें ऐसा नहीं है। गुजरात में जो राज्य के श्रम और रोजगार विभाग हैं उसका उन्नीस सौ पंचानवे का सरकारी प्रस्ताव है जो कहता है राज्य के किसी उपक्रम उद्योग में कर्मचारी और कारीगरों के चयन में कम से कम 85 परसेंट मैनेजर और सुपरवाइजर जैसे पद साठ प्रतिशत ये क्या होंगे, स्थानीय निवासी के होंगे। आप ध्यान से समझना, 85 परसेंट और 60 परसेंट ये वहाँ पर में लागू है, श्रम और रोजगार विभाग का आदेश है, आप ये जानकारी रखें। असम में स्थानीय निवासियों के लिए कोई आरक्षण नहीं है, लेकिन गृह मंत्रालय की तरफ से नियुक्ति कमेटी ने राज्य सरकार के अलग अलग स्तरों पर और प्राइवेट सेक्टर में असम अकॉर्ड की धारा 6 के तहत आसाम के लोगों के लिए 80 प्रतिशत तक के आरक्षण की सिफारिश की है। तो ये हालात हैं अलग अलग जगह। छत्तीसगढ़ की बात करूँ मैं आपको तो वहाँ भी ये बातें चलती रहती हैं। उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, केरल, हर राज्य में इस तरह की बातें चलती रहती हैं। लेकिन उत्तर प्रदेश में कोई भी व्यक्ति सरकारी नौकरी के लिए अप्लाई कर सकता है। पश्चिम बंगाल में ज़रूरी कर दिया गया है कि बांग्ला पढ़ना लिखना आना चाहिए, तभी आप एलिजिबल होंगे एग्जाम के लिए। केरल में कोई भी अप्लाई कर सकता है। तो ये ये बहुत सारी राज्य हैं जहां पर में अलग अलग बातें हैं समय समय पर समय समय पर इन्हें कोर्ट में चुनौती दी जाती रही है और कोर्ट का स्टैंड मैंने स्पष्ट कर दिया आपके लिए। कोर्ट कहता है कि संवैधानिक होना चाहिए आप जो भी बात करें। नियोजन की समता देश के नागरिकों के लिए है, लोक सेवा में आर्टिकल 16 इस बात को कहता है। और जैसे ही शिवराज सिंह चौहान की सरकार इस बात के लिए कोई कानून लेकर आएगी, मैं स्पष्ट कर दूँ कि ये बहस का एक मुद्दा बनेगा। मूल अधिकार फिर से बहस और चर्चा के मुद्दे बनेंगे, इस बात को आप समझते रहें। और सुप्रीम कोर्ट, क्योंकि मैंने आपको एग्जाम्पल दिए, हाई कोर्ट्स भी इस, इस हंड्रेड सौ फीसदी आरक्षण के अगेंस्ट हैं, हंड्रेड परसेंट रिजर्वेशन नहीं होना चाहिए ऐसा कहते हैं।
सुप्रीम कोर्ट भी ऐसा लगातार कहता रहता है, इस बात को आप समझें। तो अगर आपके पास कुछ क्वेश्चंस हैं पूछने के लिए तो बताएँ, मैं क्वेश्चंस ले लूँ आपके अब। मैंने अपनी बातें मूल रूप से आपके सामने रख दी हैं और मैं कुछ बातें आपकी लेता हूँ, आप क्वेश्चन रखें। तो आप सभी का ही स्वागत है, आप अच्छी संख्या में जुड़ गए हैं। महेंद्र तिवारी कह रहे हैं, ये समूचे भारतवर्षों के छात्रों के साथ गलत है। अब जैसे ही कोई ऐसा कहता है ना तो लोग क्या समझते हैं, यह पक्का मध्य प्रदेश के बाहर का होगा। नहीं, अगर आप मध्य प्रदेश के बाहर के हैं तो भी आपको इस दिशा में सोचना चाहिए। तो दिव्या कह रही हैं it's violating our constitution मैंने अभी आर्टिकल 16 बताया आपको। कुलदीप कह रहे हैं, मध्य प्रदेश सरकार के फैसले का शुरुआत से ही विरोध करता हूँ। कुलदीप विरोध और समर्थन अपनी जगह है, लेकिन मैंने कानून बताया आपको और कानूनी प्रावधान के तहत, संवैधानिक प्रावधान के तहत ये कहीं से कहीं तक सटीक नहीं मालूम पड़ता। आकाश कह रहे हैं, आपको सुबह सुबह देखकर माइंड एक्टिव हो जाता है। शुक्रिया Akash thank you very much मैं कोशिश करूँगा लगातार ऐसे मुद्दों पर अपनी राय कानून के प्रावधानों के तहत आपके सामने रखते रहूँ। ये दस्तावेज़ आपके लिए मैं लेकर आया हूँ, जहाँ पर मैं अपनी बात रख रहा हूँ। रितेश कह रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, रद्द होगा, तब तक उपचुनाव निकल चुके होंगे। आ, मैं इस बारे में राजनीतिक टिप्पणी नहीं करना चाहता, लेकिन हाँ मैं आपकी बात का समर्थन तो करता हूँ। आदित्य कह रहे हैं why such steps are taken by government I really don't understand ये अभी ये अंडरस्टैंड करने के लिए रितेश पांडे साहब ने अपनी बात रख दी है। यूपी जुडिशरी के बारे में हम बात करेंगे, ज़रूर बात करेंगे। आ, अभी हम इस बारे में बात कर रहे हैं, क्या राज्यों में सौ फ़ीसदी आरक्षण होना चाहिए लोकलाइज्ड लोगों के लिए? इनसाइडर बनाम आउटसाइडर की आज हम बात कर रहे हैं। इस बारे में कोई अगर बात आप रखना चाहते हैं तो रखें। सनी कह रहे हैं, आपकी बात हम सबको बहुत समझ आती है, पसंद आती है जानकारी के लिए। शुक्रिया सनी आपके इस प्यारे कमेंट के लिए। गुड मॉर्निंग वालों के लिए सबको मेरा गुड मॉर्निंग, सबको प्यार भरा नमस्कार। अजीत कह रहे हैं decision of MP government is totally unconstitutional. मैं यही समझा रहा था आपको कि संविधान जो है इसको मना करता है। मैं आपको समझा दूँ, सौ फ़ीसदी आरक्षण नहीं हो सकता। हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन के बारे में कभी बात करेंगे। संध्या कह रही हैं शुभांकर पाल जी, इसमें जो आपको मेहनत करनी है, आप इंग्लिश पर ज़्यादा, कोई किसी का आंसर दे रही हैं ये। अनूप कह रहे हैं, सर हर राज्य ऐसा कर देंगे तो सर एमपी के स्टूडेंट जो खुश हो रहे हैं वो भी अन्य राज्यों में फॉर्म नहीं भर पाएँगे। हाँ, आप स्पष्ट समझिए, एमपी के स्टूडेंट जो खुश हो रहे हैं, मैं प्लीज आप लोगों को समझा दूँ, जो स्टूडेंट्स एमपी के हैं, डेफिनेटली मैं भी मध्य प्रदेश में ही बैठा हुआ हूँ और कोई भी चीज़ जो किसी के लिए फायदेमंद हो उसका स्वागत किया जाना चाहिए, समझना। लेकिन एक बहुत अच्छी कहावत है, your right ceases where my nose begin. आपके अधिकार वहाँ सीमित हो जाते हैं जहाँ से मेरे अधिकार सुरक्षित शुरुआत होते हैं, मेरे अधिकारों की शुरुआत होती है। इसका सीधा सा मतलब यह है कि जो भी प्रावधान, जो भी कानून, जो भी नियम सरकार के द्वारा आए, वो कानून सम्मत हो, वो संविधान सम्मत हो। और एक एक मुझे छोटी सी कहानी याद आ गई, मैं आपको सुना दूँ। अगर आप इस बात से खुश हो रहे हों और आपको लगता है कि इससे हमारा क्या लेना देना है, तो मुझे एक छोटी सी कहानी याद आ गई। हुआ ये कि एक बार एक घर में एक एक चूहा रहता था, एक जो है मुर्गी रहती थी और एक बकरा रहता था।
और हुआ ये कि घर का मालिक एक रोज जो है पिंजरा ले आया एक। तो चूहे को लगा ये छोटा सा पिंजरा मेरे लिए लेकर आया है, this cage is for me, ये मुझे पकड़ करके मार डालेगा। तो वो जाता है और जो, जो मुर्गा है उससे जाकर के कहता है कि दोस्त मालिक ऐसा लेकर आया है, मैं परेशान हूं, क्या करूं। वो कहता है तेरी परेशानी मुझे क्या, मुझे थोड़ी ना पकड़ने के लिए लेकर आया है। वो बकरे के पास जाता है, जाकर कहता है कि मालिक ऐसा लेकर आया है, मैं क्या करूं। बकरा कहता है मेरी प्रॉब्लम नहीं है, it is your problem. जब हम ऐसी बात करते हैं ना, मैं बनाम तुम की बात करते हैं, वी की बात नहीं करते। जबकि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कहता है we the people of India, ठीक है, I the I the citizen of Madhya Pradesh नहीं कहता, we the people of India, we की बात करता है, हम की बात करता है। ये हम की भावना जहां खत्म हो जाएगी, मैं बनाम तुम हो जाएगा, वहां चीजें खराब होंगी। तो हुआ क्या, वो मालिक जो जो लेकर के आया था पिंजरा, उसमें एक रोज चूहा तो नहीं फंसा, समझदार था, सांप फंस गया। अब सांप फंसने पर घर की जो मालकिन थी उस सांप को निकाल रही थी, सांप ने उसे डस लिया। जब सांप ने डस लिया उसे, तो कुछ लोग आए और लोगों ने कहा इससे मुर्गे का मांस पकाकर खिलाओ, इससे शरीर में गर्मी मिलेगी और जल्दी ये रिकवर हो जाएगी। उसको मुर्गे का मांस खिलाया गया। मुर्गा क्या कह रहा था, मुझे क्या प्रॉब्लम है, तेरी परेशानी तू जान। हुआ ये कि उसको देखने रिश्तेदार आने लगे उस महिला को, क्योंकि उसकी तबीयत बिगड़ गई थी, सेहत खराब था। तो जब रिश्तेदार आने लगे तो लोगों के लिए भोज का आयोजन किया गया, बहुत सारे रिश्तेदार दूर दराज से आए और बकरे की बलि दी गई। परेशानी किसकी थी? परेशानी उस चूहे की नहीं थी। आप समझिए, जब कभी हम किसी नाव में सवार हैं तो छेद तेरी तरफ या मेरी तरफ नहीं होता, नाव में छेद होता है। परेशानी तुम्हारी हो, परेशानी मेरी हो, परेशानी यूपी के बच्चे की हो, परेशानी मध्य प्रदेश के बच्चे की हो, परेशानी तमिलनाडु के स्टूडेंट की हो या परेशानी जम्मू कश्मीर के स्टूडेंट की हो, अगर हम समझें हम भारतीयों की परेशानी है ये, तब शायद देश का उत्थान होगा, तब शायद हमारा भला होगा। मैं बनाम तुम हमको कहीं लेकर नहीं जाएगा, हम लेकर जाएगा, हम, we, we the people of India. इस बात को हम समझ सकें शायद तो ये जीवन आसान है और चीजें आसान हो जाएंगी। आ, कुछ क्वेश्चंस मुझे दिख रहे हैं, मैं देख लूं। सोनाली कह रही है ये तो पता है मुझे, easy writing and translation, love you all. आपके मैसेजेस में देख रहा हूं। विकास कह रहे हैं सभी को जनरल कर देना चाहिए। ये अलग मुद्दा है, एक जनरल ओबीसी एससी एसटी का एक मुद्दा अलग है। अगर सुनने वाले इतने सेंसिटिव और संवेदनशील हों तो कभी उस पर भी तार्किक बात की जाएगी, लेकिन फिलहाल जो हम बात कर रहे हैं ये इनसाइडर बनाम आउटसाइडर की बात कर रहे हैं, इस पर कुछ आप कहना चाहें तो जरूर कहें। विशाल कह रहे हैं सर कुछ दिन पहले न्यूज आया था कि जज पर भी करप्शन से रिलेटेड केस फाइल कर सकते हैं। हाँ बिल्कुल कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं उस पर कभी बात करेंगे।
हर्षराज मीना कह रहे हैं, मध्य प्रदेश सरकार का ये फैसला स्वागत योग्य है। हर्षराज, मुझे बताइए कैसे स्वागत योग्य है? मैंने बताया ये यहाँ के स्टूडेंट्स के लिए भी कैसे फ़ायदेमंद नहीं हो सकता, मैंने ये समझाया आपको। क्योंकि नोटिफिकेशन आ जाएगा, आप खुशी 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 फॉर्म फिल कर लेंगे, एग्ज़ाम दे देंगे, लेकिन उसके बाद कोर्ट में जाएगा पिटिशन, जाएगा ही जाएगा, तय है, पिटिशन कोर्ट में लगाएगा ही लगाएगा। और कोई नहीं लगाए तो कुछ लोग जो हैं सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने फ़ायदे के लिए, नाम के लिए पीआईएल लगा देंगे। कोई एडवोकेट है जो पीआईएल लगाएगा, ठीक है, क्योंकि अभी ये पहला मामला होगा और जो भी एक पिटिशन लगाएगा वो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ में अमर हो जाने वाला है, तो लोग लगाएँगे ही लगाएँगे पिटिशन। और सुप्रीम कोर्ट में अगर ये मामला जाता है तो हाई कोर्ट के अपने अपने स्टैंड हो सकते हैं, सारे हाई कोर्ट अलग अलग बात करते हैं, आपको पता ही है। लेकिन अगर ये मामला सुप्रीम कोर्ट में जाता है तो ये तय है कि सुप्रीम कोर्ट के पुराने डिसीजन को देख लें, हम संविधान के प्रावधानों को देख लें, प्रियम्बल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को देख लें, आर्टिकल 14 और 16 को पढ़ लें, तो ये नोटिफिकेशन, ये नियुक्ति सरकार कोर्ट रद्द करने वाली है। इस बात को प्लीज समझ के चलिए। सोनाली कह रही हैं कि आ, मेरा क्वेश्चन रीड करिए। सोनाली, आपका क्वेश्चन जो है अभी जिस हम टॉपिक पर बात कर रहे हैं उससे रेलेवेंट नहीं है, मैं इस पर बात करूँगा, ट्रांसलेशन पर वापस से आऊँगा, आप प्लीज तब पूछिएगा, मैं जरूर बताऊँगा। यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में भी बात करेंगे कभी। आप अच्छी संख्या में जुड़ते रहिए। और क्योंकि आप विकास कह रहे हैं आउटसाइडर का कितना परसेंट रिजर्वेशन होना चाहिए, नहीं, आउटसाइडर का रिजर्वेशन नहीं होता विकास। सरकार अगर चाहे तो क्या कर सकती है कि ये कह सकती है कि भैया हाँ साठ परसेंट जो पोस्ट हैं वो मध्य प्रदेश के लोगों को ही देंगे, ऐसा सरकार कर सकती है। सरकार ये कर दे कि बाहर वालों को फॉर्म ही नहीं भरने दिया जाएगा, तो ये जो है कहीं से कहीं तक सही नहीं है, है ना। तो ऐसा आप बात समझें। रघुवर कह रहे हैं आर्टिकल 15 के अकॉर्डिंग अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो जाएगा। सर नहीं, आर्टिकल 15 जो है वो डिस्क्रिमिनेशन के बारे में बात करता है। लोक नियोजन की हम बात करेंगे तो लोक नियोजन सेक्शन आर्टिकल 16 में आता है। आर्टिकल 15 भी भेदभाव रहित समाज की बात करता है। आर्टिकल 15 कहता है prohibition of discrimination on ground of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ। धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव का प्रतिशोध कर, प्रतिषेध करता है आर्टिकल 15। लेकिन जब हम एम्प्लॉयमेंट की बात करते हैं, लोक नियोजन की बात करते हैं, सरकारी सेवाओं की बात करते हैं, सरकारी नौकरी की बात करते हैं, तो हमारे पास आता है आर्टिकल 16, जहाँ पर वर्ड ही है equality of opportunity in matters of public employment. लोक नियोजन में अवसर की समता की हम बात करते हैं। तो मैं अपनी बात यहाँ पर मैं क्लोज करता हूँ। एक आध क्वेश्चन कुछ और देख लूँ। जीनल पूछ रही हैं, गुजरात से हूँ, एलएलबी लास्ट ईयर में हूँ, आपका स्वागत है जीनल। जल्दी से आप लॉयर बनिए, एडवोकेट बनिए, लेकिन देश के कानून को समझिए। अगर मैं मैं ये बात बहुत जिम्मेदारी से कहता हूँ कि कानून को नुकसान अगर कोई पहुंचाया है किसी ने तो वो लॉ के जानकार लोग हैं, है ना। जो लॉ का जानकार नहीं है वो कानून को कैसे नुकसान पहुँचा सकता है। तो कानून को तोड़ना मरोड़ना नहीं है, कानून को सही संदर्भ में समझ के लागू करवाना है। ये आपकी और मेरी जिम्मेदारी है कि लीगल जो दुनिया है, जो एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस है, उसको वापस से सम्मान दिलाया जाए। तो मैं अपनी बात यहीं ख़त्म कर रहा हूँ। आपके क्वेश्चंस आ, मेरे पास में बहुत सारे आ गए हैं। आप सबका शुक्रिया जो आप जुड़ गए। मुझे उम्मीद है कि आपने इन पूरी बातों को ठीक से समझा होगा, ध्यान से समझा होगा। मैं हाफ एन आवर के लिए आया था और आधे घंटे पता नहीं कब आपसे बात करने में बीत गए, पता ही नहीं चल पाया। तो अगली बार फिर जुड़ेंगे किसी अच्छे टॉपिक के साथ और समझेंगे कानूनी प्रावधानों को। जुड़े रहिए इस पेज से, फॉलो करते रहिए यूट्यूब फेसबुक पेज को, और कुछ भी आपके मन में प्रश्न है तो ज़रूर बताते रहिए। मैं कोशिश करूंगा कि अपने ज्ञान और क्षमता के हिसाब से आपको कानूनी प्रावधानों से परिचित करवाता रहूं। आप सब जुड़े, आपने मुझे ध्यान से सुना, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much. Have a nice time. खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मजे में रहिए और जब तक दांत सलामत हैं मुस्कुराते रहिए। Have a nice time.